नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। जय हो 370 की, जय हो 35 ए की, 370, 370 और 370। अंततः स्वाहा हो गया सुप्रीम कोर्ट का फैसला जिस तरह का आया है, तकरीबन देश की बड़ी आबादी को ऐसी ही उम्मीद थी कि इसी दिशा में फैसला आएगा। खास तौर से जिस तरह से राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था, मेरा यह स्पष्ट मानना है कि उसी कड़ी में 370 पर जो फैसला आया है उसे देखा जाना चाहिए और उसे पढ़ा जाना चाहिए। और इसमें सबसे कमाल का स्टेटमेंट है, इस पूरे मामले में वकील रहे सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल का। उनका कहना है कुछ मामले, कुछ केस हारने के लिए ही लड़े जाते हैं और भविष्य के गर्भ में तय होगा कि न्याय किधर गया, कहां गायब हुआ। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि 370 article 370 का रिश्ता, 35 ए का रिश्ता जम्मू कश्मीर से है और इस पर गाज गिरी थी 5 अगस्त 2019 को, जब केंद्र की भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इसे खत्म कर दिया गया था और जम्मू कश्मीर और लद्दाख इन तीनों को दूसरे ढंग से अरेंज करने की पूरी की पूरी तैयारी उन्होंने की थी। और आज यानी 11 दिसंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अहम फैसला सुनाया है। अब आप देखिए, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है वह 2019 के बाद 2023 में आया है। तब से लेकर अभी तक जम्मू कश्मीर में और लद्दाख में उसके पूरे पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में जमीन आसमान का अंतर आ चुका है। इतने सालों बाद इस फैसले का आना, उसका क्या अर्थ होगा, उसको किस तरह से 2024 के चुनाव से जोड़कर देखा जाना शुरू हो गया है, यह सारे ऐसे सवाल हैं जिन पर दबे स्वर में ही सही लंबे समय से बात हो रही थी। लेकिन सबसे पहले देखिए यह अहम फैसला। इस अहम फैसले से पहले ही जम्मू कश्मीर के लोगों को और खास तौर से उनके नेताओं को यह आभास हो गया था कि फैसला क्या आने वाला है। और यह न्यू इंडिया की सबसे बड़ी पहचान है कि लोगों को अब यह आभास हो जाता है, खास तौर से उस सेक्शन को जो उस फैसले पर इंसाफ के लिए टकटकी लगाए देख रहा है, मिसाल के तौर पर देखिए, पीडीपी की जो मुखिया हैं महबूबा मुफ्ती, जो जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री थी जिस समय 370 हटी थी, उन्होंने 10 दिसंबर यानी फैसला आने के ठीक एक दिन पहले पब्लिक डोमेन में अपना यह स्टेटमेंट डाला था और कहा था कि सुप्रीम कोर्ट को बीजेपी का यानी भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। और उनकी बेटी इल्तिजा ने भी इस बात की आशंका जताई थी कि जिस तरह से इस फैसले को आने से पहले धरपकड़ हो रही है, लोगों को हाउस अरेस्ट किया जा रहा है, उससे ऐसा लगता है कि फैसला क्या आने वाला है। आइए सुनते हैं कि महबूबा मुफ्ती ने इस फैसले पर क्या बयान दिया है। बहुत अहम है उनका स्टेटमेंट, क्योंकि वह बता रहा है कि कश्मीर, कश्मीर का जो रेजिस्टेंस है, जो रिजिलियंस है, वह बहुत पुराना है, वह इतिहास बहुत पुराना है। और यहां पर ध्यान से सुनिए महबूबा मुफ्ती, यहां पर मैं शुरुआत महबूबा मुफ्ती से इसलिए कर रही हूं क्योंकि महबूबा मुफ्ती ही भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में जम्मू कश्मीर में सरकार चला रही थी 2019 में, और उनको भी उसी तरह से नजरबंद किया गया था, बतौर मुख्यमंत्री वह कुछ नहीं कर पाई थी। और आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर जिस तरह से उन्होंने बाकी आबादी को आगाह किया है वह गौरतलब है।
मेरे प्यारे हमवतनों, हिम्मत मत हारो, उम्मीद मत छोड़ो। जम्मू कश्मीर ने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे हैं। सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला ये एक पड़ाव है, मुश्किल ही सही पर पड़ाव है, ये मंजिल नहीं है हमारी। इसको मंजिल समझने की गलती मत करो। हमारे मुखालफिन चाहते हैं कि हम उम्मीद छोड़ के, दिल बर्दाश्ता हो के शिकस्त को तस्लीम करें, पर ऐसा नहीं होना है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि 370 आर्जी है, इसलिए इसको हटाया गया। ये हमारी हार नहीं है, बल्कि आइडिया ऑफ इंडिया की हार है, हिंदुस्तान के तसव्वुर की हार है। जिस तसव्वुर के साथ, जिस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ, जिस गांधी के हिंदुस्तान के साथ, जिस गंगा जमनी तहजीब के साथ जम्मू कश्मीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान को दरकिनार करके यहाँ के सिखों के साथ, यहाँ के बुद्धिस्ट के साथ, यहाँ के क्रिश्चियंस के साथ, यहाँ के हिंदू भाइयों के साथ, गांधी के मुल्क के साथ हाथ मिलाया, आज ये उस आइडिया ऑफ इंडिया की हार है। आज जो हरकत मरकजी सरकार ने पार्लियामेंट के अंदर नाजायज़, गैर कानूनी, गैर आईनी की, उसको जो जायज़ करार दिया गया, वो जम्मू कश्मीर के लिए ही नहीं बल्कि आइडिया ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान के तसव्वुर के लिए एक सजाए मौत की खबर से कम नहीं है।
इस फैसले से खुश होने वालों की तादाद निश्चित तौर पर ज्यादा है और सोशल मीडिया पर दिखाई दे रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह जी हो या पूरा का पूरा सरकारी अमला, देश में बैठा पूरा तंत्र इस फैसले से आह्लादित है, खुश है, जश्न मनाया जा रहा है। लेकिन मेरा सवाल यहां दूसरा है। फैसले से खुश होना, नाराज होना एक तरफ, यह जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है यह अपने आप में बहुत बड़ा सवाल लोकतंत्र और इंसाफ को मद्देनजर उठा रही है। मिसाल के तौर पर 370 पर यह जो बेंच थी जिसके चीफ जस्टिस मुखिया थे, उन्होंने 5 सितंबर को सुनवाई पूरी कर ली। और देखिए 5 सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, यानी 3 महीने के इंतजार के बाद इस रिजर्व फैसले को सुनाया गया। सवाल है क्यों यह फैसला रिजर्व करना और उसे सुनवाने का यह समय निर्धारित करना, आखिर क्या वजह हो सकती है? ठीक इसी तरह से देखिए, जो समान सेक्स मैरिज को लेकर मुद्दा था, एलजीबीटीक्यू के अधिकारों को लेकर जो मुद्दा था, लंबी बहस जिस पर चली थी, उस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सुनवाई खत्म कर ली, जजमेंट रिजर्व कर लिया और तकरीबन 6 महीने के बाद इस पर फैसला सुनाया। यह सारे मामले अलग-अलग हैं, लेकिन आप देखिए जो निष्कर्ष है वह तकरीबन एक तरह का है, जिसपे कपिल सिब्बल का जो बयान है वह बहुत कुछ कहता हुआ, समझाता हुआ, हिंट देता हुआ दिखाई देता है। क्योंकि इसी तरह से हमने देखा, चाहे मामला राफेल का हो, पेगासस का हो, या फिर कोरोना के दौरान जो अफरा तफरी थी उसको लेकर हो, नोटबंदी हम और आप भूल गए हैं, चाहे नोटबंदी का मामला हो, ये सारे मामले आखिर किस दशा को पहुंचे, यह निश्चित तौर पर भारतीय लोकतंत्र में एक बड़ा सवाल बना रहेगा। हमने बात की महबूबा मुफ्ती की, अब देखिए उमर अब्दुल्ला, एनसी के जो मुखिया हैं, बड़ा चेहरा हैं, वह किस तरह से इस पर खुद अपना ही स्टेटमेंट रिकॉर्ड करके पब्लिक में रिलीज करते हैं। ये वीडियो बहुत कुछ कहता है कश्मीर के सामान्य हालात के बारे में। यह बताता है कि वहां पर वहां के जो वॉइसेस हैं, वहां के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वह किन परिस्थितियों में रह रहे हैं और किस तरह से लोकतंत्र का, जमहूरियत का इस्तेमाल कर रहे हैं।
उमर अब्दुल्ला बहुत भरोसा दिलाते हैं। वे कहते हैं कि हम निराश तो हैं, लेकिन हमारी कोशिशें यहीं खत्म नहीं होती। हम सुप्रीम कोर्ट की रिस्पेक्ट करते हैं और साथ ही साथ जोड़ते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट की रिस्पेक्ट करते हैं और तभी हम वहां गए। सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा इसीलिए हमने खटखटाया। और इसी के साथ साथ वह यह भी याद दिलाते हैं कि उनकी यानी जनसंघ हो, आरएसएस हो, भारतीय जनता पार्टी हो, उसकी जो कोशिशें हैं 370 के खिलाफ, वह शुरू 1950 से हुई थी और तब से लेकर अभी तक यहां पर इस सफलता तक वह पहुंचे हैं। और इसके बाद अभी जो पूरी प्रक्रिया है वह चालू है।
आपसे इस तरह मुखातिब हो रहा हूँ क्योंकि जैसे मैं अभी दिखाने जा रहा हूँ, घर के गेट पे ताला लगा हुआ है, को मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। मैं चाहता था कि आज सुप्रीम कोर्ट में जो हुआ उसका मैं रिएक्शन और मैं उसके बारे में अपने ख्यालात डायरेक्ट मीडिया को दे देता।
दोस्तों, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट 370 पर सरकार के स्टैंड पर मुहर लगाता है और ठीक उसी समय देश की संसद में, देश में लोकसभा में इस पे चर्चा हो गई है, इसने पास कर दिया है और राज्यसभा में ठीक 11 दिसंबर को दो अहम बिल देश के गृह मंत्री अमित शाह पेश करते हैं। पहला बिल है जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन से संबंधित और दूसरा है रिजर्वेशन बिल। डीलिमिटेशन को लेकर एक लंबा दांव बहुत समय से भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर में खेलना चाह रही थी, उसमें वह सफल होती दिखाई दे रही है। मिसाल के तौर पर अभी तक जम्मू के पास 37 सीट्स थीं, अब 37 से बढ़कर वह 43 हो जाएंगी। इसी तरह से 46 सीट्स कश्मीर में थी, वह बढ़कर 47 हो जाएंगी। यानी जम्मू पहुंच गया 43 पर और कश्मीर घाटी पहुंच गई 47 पर। साथ ही साथ जो रिजर्वेशन वाला है उसमें भी पहाड़ी और बाकी जो समाज है उसको संरक्षण देने और उसको एक स्थायी वोट बैंक में तब्दील करने का बहुत जबरदस्त कार्ड भारतीय जनता पार्टी ने चला है। और इसे यह माना जा रहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला माना मोदी सरकार ने और अगले साल तक जम्मू कश्मीर में चुनाव होते हैं, क्योंकि लद्दाख तो अब यूनियन टेरिटरी है। जम्मू और कश्मीर में अगर चुनाव होते हैं तो इन चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए सत्ता हासिल करना बहुत आसान हो जाएगा। article 370 हटने और इस फैसले पर सुप्रीम कोर्ट की मुहर लगने के बाद जम्मू कश्मीर, यह पूरी घाटी किस राजनीतिक दिशा की तरफ बढ़ेगी, किस दिशा में भारतीय लोकतंत्र पर इसका असर पड़ेगा, यह सिर्फ सोच या सिर्फ चिंता जम्मू और कश्मीर की नहीं, देश में बाकी हिस्सों में जो लोग बैठे हैं, जो लोग लोकतंत्र को लेकर, उसके भविष्य को लेकर फिक्रमंद हैं, वे सब बहुत करीब से, बहुत ध्यान से देख रहे हैं इस डेवलपमेंट को। और इस क्रम में महबूबा मुफ्ती का यह कहना कि जो फैसला आया है दरअसल वह आइडिया ऑफ इंडिया की हार है, लेकिन हम हिम्मत नहीं हारेंगे और हिंदुस्तान के तसव्वुर के लिए बहुत जरूरी है कि लोग यह समझें कि लोकतंत्र जितना जरूरी है कश्मीर के लिए, उतना ही जरूरी है देश के बाकी हिस्सों के लिए। और यहां चलते चलते जम्मू कश्मीर पर बहुत पैनी निगाह बनाए हुए एक ऐसी पत्रकार का यह सोशल मीडिया पे डाला गया स्टेटमेंट देखिए, अनुराधा भसीन। अनुराधा भसीन यह बताने की कोशिश कर रही हैं कि अगर इतना अच्छा फैसला आया है तो लोगों को नजरबंद क्यों किया जा रहा है, और अगर जम्मू कश्मीर पुलिस यह कह रही है कि लोगों को नजरबंद नहीं किया गया, घरों में कैद नहीं किया गया, तो क्या लोग खुद ही बंद हो रहे हैं? यह एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि हर जगह कोने कतरे में जब जमहूरियत की बात होती है, लोकतंत्र की बात होती है, तब चाहे वो मणिपुर हो, कश्मीर हो या पूरा हिंदुस्तान, हर जगह एक ही आईन यानी कॉन्स्टिट्यूशन, और कॉन्स्टिट्यूशन ही पर लोग भरोसा जताते हैं। और यह बहुत सुकून की बात है कि आज की तारीख में जम्मू कश्मीर के जो दो बड़े पॉलिटिकल फेस हैं, वह बता रहे हैं कि वे हिम्मत नहीं हारे हैं। सुप्रीम कोर्ट में वे ही गए थे इंसाफ के लिए और आज भी वह इंसाफ का परचम लहराते रहेंगे। शुक्रिया।